विशेषज्ञों के साथ बजट पूर्व बैठक करेंगे पीएमपीटीआई। नई दिल्लीप्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आम बजट से पहले शुक्रवार यानी 13 जनवरी को नीति आयोग में इकॉनमिस्ट और विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों के साथ बैठक करेंगे। एक सीनियर अफसर ने बताया कि मोदी इस दौरान इकॉनमी के हालात और ग्रोथ रेट को गति देने के उपायों पर चर्चा करेंगे। चालू वित्त वर्ष में ग्रोथ रेट घटकर सात प्रतिशत पर आने का अनुमान है। उन्होंने कहा कि इस बैठक में कई केंद्रीय मंत्री भी शामिल होंगे। वित्त मंत्री महामारी के दौरान ऐसे हालात बने जिनसे समानता आई। SB रिपोर्ट संसद में वित्त वर्ष 2023-24 का budget PTI, Mumbai, State Bank of India SB के इकोनॉमिस्ट ने सोमवार को कहा कि महामारी के दौरान ऐसे हालात बने जिनसे देश में समानता आई और दुनिया में फैली इस महामारी ने एक तरह से सबको एक स्तर पर लाने का काम किया है। विशेषज्ञों ने इस आलोचना को नकार दिया कि भारत में असमानताएं बढ़ रही हैं, जिसमें अमीर और भी अमीर हो रहा है जबकि गरीब पेश करेगी। मांग में नरमी के चलते ग्रोथ रेट सात प्रतिशत रह जाने पर भारत सबसे तेजी से बढ़ने वाली प्रमुख इकोनॉमी का दर्जा गंवा सकता है। सौखिकी मंत्रालय के वित्त वर्ष 2022-23 में जीडीपी की ग्रोथ रेट एलटी पहले आधिकारिक अनुमान के अनुसार निर्मला सीतारमण एक फरवरी 2023 को सात प्रतिशत रहेगी और ज़्यादा गरीबी में धंस रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि सरकार गरीबों को जो पैसा भेज रही है वह हर एक घर के लिए सालाना पचहत्तर हजार रुपये पड़ता है। दरअसल कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रकोप शुरू होने के कुछ महीनों बाद ऐसी चिंता व्यक्त की गई थी कि देश में अमीर लोगों की संपन्नता बढ़ रही है। इसे के आकार की रिकवरी का नाम दिया गया था।